नमस्कार साथियों, study I Q YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं आपकी स्टडी शानदार चल रही होगी। हमारी चल रही थी केरला पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए MATHS की सीरीज। इस सीरीज का आज हम डिस्कस करेंगे अपना सेट नंबर सेकंड। अब तक भाई हम लोगों ने इन सारे के सारे स्टेट्स को कवर कर लिया है। ये कर्नाटका भी अपना यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। नाइट के अंदर अपना रन करता है टेन पी एम पर हरियाणा, और मॉर्निंग के अंदर एट ए एम पर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं कर्नाटका स्टेट को। ये टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसके फाइल सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलती है इन सब की पीडीएफ। इसके अलावा अगर आप कर-, केरला स्टेट से तैयारी कर रहे हैं पीएससी की, तो हमारे वेरियस स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। ज्वाइन करने का तरीका विजिट कर सकते हैं study I Q dot com, या फिर प्ले स्टोर पर जाओ और study I Q ऐप को इंस्टॉल करो। अगर आप मुझसे MATHS पढ़ना चाहते हैं तो इन एग्जाम्स को कवर करता है मेरा MATHS का कोर्स, उसे भी ज्वाइन करने की सेम वही प्रोसेस है। study I Q ऐप को इंस्टॉल करो और सर्च करो वासु, आपके सामने ये कोर्स आ जाएगा। चलिए अभी सभी को गुड मॉर्निंग। आज के सेशन का सबसे पहला सवाल स्क्रीन पर आपके सामने। जल्दी से एक बार के लिए सेशन को भाई लाइक कर दो और शेयर भी कर ही दो। देखो क्या कहा, एक स्कूल ने 630 छात्रों को प्रवेश दिया। लड़कों की संख्या का लड़कियों की संख्या से अनुपात तीन अनुपात दो है। 90 नए छात्रों के प्रवेश के बाद यह अनुपात सात अनुपात पांच में बदल जाता है। नए भर्ती हुए लड़कों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये सेम पैटर्न आपको दिखेगा। ये भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम लोग पहले डील कर रहे हैं कि एक जैसा सा इन सब एग्जाम्स का पैटर्न रहता है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव जरूर है सवाल, लेकिन उम्मीद करता हूं कि व्यवस्था बन जाएगी।
चलो भाई डील कर लेते हैं, देखना जरा डील करने का तरीका क्या होगा। स्कूल के अंदर आप चाहो तो बॉयज अपॉन में गर्ल्स का रेशियो ले सकते हो, आप चाहो तो इस क्वेश्चन को डील करते टाइम आप बॉयज अपॉन में गर्ल्स का रेशियो ले सकते हो, बॉयज अपॉन में टोटल का और गर्ल्स अपॉन में टोटल का। इन तीन अप्रोच से हम लोग इन सवालों को सोल्व करते हैं। तो यहां पर हम लोग क्या कर लें, कैलकुलेशन को आसान करना है। 630 आपके पास टोटल स्टूडेंट है, इसके अंदर बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो आपको दिया वो दिया तीन अनुपात दो। कहने का मतलब टोटल मिलाकर के पांच स्टूडेंट हैं, पांच रिप्रेजेंट करता है 630 को। एक की वैल्यू निकालोगे तो क्या करोगे, पांच का डिवीजन, एक बार डिवीजन चला गया, दो बार डिवीजन चला गया, छह बार। बॉयज अगर हम लोग निकाल लेते हैं तो हमें यहां पर भी 126 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये आ जाएगा 26 तीन आपका अठहत्तर और ये तीन, ये लिखा जा सकता है। अगर आप ठीक ठीक प्रयास करते तो मेरा एक अनुमान था ये इतनी अनवांटेड कैलकुलेशन नहीं करनी थी आपको। क्यों? क्योंकि ये सारा का सारा पार्ट आपको सीधे सीधे दिख रहा है कि रेशियो में फाइव जो है वो 630 को बताता है। फाइव की वैल्यू आपको वन की वैल्यू चाहिए तो 630 में फाइव का डिवीजन कर देते हैं। डिवीजन आपने एक बार किया, दो बार किया और छह बार किया। नंबर ऑफ बॉयज आपको चाहिए तो तीन से मल्टीप्लाई कर देते तो छह तीन अट्ठारह, छत्तीस और एक आपके पास सैंतीस, ये बन जाता। अब क्या कहा, 90 स्टूडेंट नए आ गए और बाद में बॉयज और गर्ल्स का रेशियो ये बन गया। अगर आप बॉयज और गर्ल्स को लेकर के चलोगे तो यहां पर कैलकुलेशन आपकी काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। रीजन, गर्ल्स कितनी आएगी उनको लोगे, इससे बेटर है हम लोग प्रीफर क्या करते हैं कि आप लोग यहां पर टारगेट कर लो बॉयज अपॉन में टोटल। पहले बॉयज आपके पास 378 है इनिशियल लेवल पर, इसके बाद मैं मान लेता हूं एक्स बॉयज और आगे। टोटल स्टूडेंट हमारे पास 630 थे, उसके बाद 90 आ गए, तो अब टोटल स्टूडेंट कितने हो गए 720। हमने बॉयज अपॉन में टोटल को टारगेट किया, मान लिया कि एक्स बॉयज आ गए हैं, टोटल स्टूडेंट उसने आपको 90 दे रखा है। बॉयज हैं कितने 7, गर्ल्स कितनी 5, तो टोटल स्टूडेंट कितने आ गए 12। इसे कर लेते हैं भाई सोल, 12 से काटोगे 60 टाइम, 60 को इससे मल्टीप्लाई करोगे ये बन जाएगा 420। एक्स की वैल्यू निकालोगे तो तीन सौ अठहत्तर, चार सौ बीस, कितने का गैप है भाई 20, 20 40 और 2 42, 42 का यहाँ पर आपके पास गैप मेंटेन हो गया।
उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी। बाकी ये पेचीदा काम है नहीं, बहुत आसान सा पैटर्न है और ये वाले पैटर्न आपको पता होगा क्रॉस मेथड से भी डिस्कस हो जाते हैं। देखना प्रीवियस ईयर का ही सवाल आपके सामने एक और। एक आदमी ने दो गाय नौ सौ नब्बे रुपए में बेची, एक गाय पर उसे दस परसेंट का लाभ हुआ, दूसरी पर उसे दस परसेंट की हानि हुई, शुद्ध लाभ या हानि। चलो ये तो वर्बली बता दोगे, मैं आपसे पूछ रहा हूं लॉस इन रुपीज, रुपीज में इसको कितने रुपए का लॉस हुआ है? ये तो नॉर्मल है, उम्मीद करता हूं आंसर आ गया होगा। गुड मॉर्निंग भाई सभी को गुड मॉर्निंग। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि रुपीज के अंदर जो लॉस हुआ है वो कितना होगा। बाकी तो आंसर आ गया होगा माइनस वन परसेंट, क्योंकि जब भी कभी आपकी एसपी इक्वल होती है, जब आपकी सेलिंग प्राइस यहां पर इक्वल होती है, तो उस केस में एक्स परसेंट का एक आर्टिकल प्रॉफिट, एक्स परसेंट का एक आर्टिकल पर लॉस, तो ऑल ओवर दोनों का जो कंक्लूजन निकलता है वो निकलता है एक्स स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड परसेंट का लॉस। तो इस हिसाब से अगर आप करोगे तो टेन का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड परसेंट का लॉस आएगा। तो फाइनली आंसर तो ये आ गया। मेरा सवाल आपसे ये था कि अगर रुपीस की बात करें तो कितने का लॉस होगा। 99 भी बता रहे हो, 199 भी बता रहे हो, 9.9 भी बता रहे हो, इतना वेरिएशन भयंकर ही लेवल का, इतना वेरिएशन तो नहीं होना चाहिए था अभी। 99 अपॉन हंड्रेड भी आ रहा है, 99 अपॉन हंड्रेड को सोल्व करोगे पॉइंट नाइन नाइन आएगा। बात को ध्यान से समझना। देखो असल में देखा जाए इसे पूरे के पूरे, इसे पूरे के पूरे बिजनेस में एक परसेंट का लॉस हुआ है पूरे बिजनेस में। इसका मतलब इसकी टोटल सीपी, अगर मैं कहूं इसकी टोटल सीपी, इसकी टोटल सीपी अगर सौ रुपए है तो इसे पूरे बिजनेस में एक का लॉस हुआ है और इसकी टोटल एसपी कितनी है भाई, 99। कहने का मतलब ऑल ओवर बिजनेस का निकल के आता है। अगर इसने सारा का सारा सामान सौ रुपए में खरीदा था तो पूरा सामान इसका 99 में बेचा गया। असल में इसने दो गायें बेची नौ सौ नब्बे रुपए ने, a man sold two cows at nine ninety. ठीक है भाई, इसके अंदर लैंग्वेज ऑटोमेटिक अंडरस्टूड हमें माननी पड़ेगी, नाइन नाइन्टी रुपीज ईच उसे देना चाहिए था, वैसे नहीं दिया तो फिर उसे इस टाइप का सवाल नहीं पूछना चाहिए था, तो इसको हमने ऑटोमेटिक करेक्ट कर लिया। असल में आप ऑल ओवर देखोगे तो टोटल सेलिंग प्राइस हमारे पास जो निकल के आई है वो कितनी निकल के आई है भाई, टू इंटू में नाइन नाइन्टी। ये हमारी क्या है, सेलिंग प्राइस।
टू इंटू नाइन नाइन्टी। ये किसको बता रही है? ये इसको बता रही है। किससे मल्टीप्लाई किया? 99 तो है ही, दो गुना दस, बीस से गुना किया, इसको भी कर दो बीस से, तो ट्वेंटी रुपीज का लॉस हुआ इसे ऑल ओवर बिजनेस के अंदर। ठीक है भाई, किसका रिप्लाई आया? दिव्या का आंसर आया भाई करेक्ट, बाकी किसी भी बच्चे का नहीं आया। थोड़ा सा सुधार करो भाई, बहुत नकली नकली सवाल है, इसीलिए मैंने इसको पूछा, क्योंकि जो इन्होंने केरला का प्रीवियस ईयर पूछ कर रहे हैं हम लोग, इसमें तो कोई खास बात थी नहीं। देखो, एक व्यक्ति ने एक वस्तु को सात परसेंट की हानि पर बेचा, यदि वह इसे नाइन्टी सिक्स रुपीज अधिक में बेचता तो आठ परसेंट का लाभ होता। सीपी पूछिए। ट्राई करना इस सवाल को करने की माइंड में, माइंड में करने की कोशिश करना भाई इस सवाल को। सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। मनीष का रिप्लाई आ गया सिक्स फोर्टी। देखो बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन था, इसने क्या कहा, सेवन परसेंट के लॉस पर, इसका मतलब नाइन्टी थ्री परसेंट में बेचा, आठ परसेंट के प्रॉफिट पर वन जीरो एट में बेचा, और क्या कहा, अगर वो नाइन्टी सिक्स रुपीज मोर में सेल करता है तो यहां पर ये कंडीशन बनती है। तो कुल मिलाकर के अगर आप देखोगे नाइन्टी थ्री से वन जीरो एट, कहने का मतलब सीपी से सात परसेंट नीचे है और ये आपका आठ परसेंट ऊपर है, तो पंद्रह परसेंट नाइन्टी सिक्स को बताता है। एक की वैल्यू निकालोगे अपॉन में फिफ्टीन इंटू में सीपी आपकी हंड्रेड परसेंट, सोल्व कर दो, पांच से कैंसिल आउट करोगे बीस बार, ये तीन बार तीन से काटोगे बत्तीस, तो रिजल्ट कितना आ गया भाई आपके पास सिक्स फोर्टी, रिजल्ट बन गया आपका छह सौ चालीस। ठीक है भाई, उम्मीद करता हूं बात समझ आ गई होगी। आगे बढ़े, दो नन्हे मुन्ने सवाल हैं आपके सामने, देखना। ये यदि एक वस्तु को चार सौ अस्सी रुपए में बेचा जाता है तो अर्जित लाभ बीस परसेंट होता है वस्तु का क्रय मूल्य। ये भी भाई प्रीवियस ईयर में जैसे सवाल पूछे गए हैं एज इट इज आपके सामने रखे, इनमें कोई चेंजमेंट नहीं किया है। ठीक है भाई, कर दो, ऊपर वाले को अटेम्प्ट करो सबसे पहले तो।
और जो नाइट में हरियाणा वाला सीरीज जिन्होंने नहीं देखा था भाई देखना, उसके लास्ट के दो जबरदस्त सवाल हमने देखे थे कि आज तक वो किसी भी पेपर में देखने में नहीं आए। तो हरियाणा वाली जो सीरीज है जो नाइट में रन करती है जरूर देखना, गजब का ही लेवल था उनका। आई होप बात बन गई होगी। देखना, एक आर्टिकल को 480 रुपए में बेचा जाता है, 20% का लाभ होता है सीपी। ये किसको बता रहा है? 120% को। 480 120 को 1% की वैल्यू अपॉन में 120 आपको चाहिए सीपी, जो कि 100% है, 4 टाइम कैंसिल आउट, तो रिजल्ट कितना आ जाएगा? 400। वो तो नॉर्मल सा सवाल है। चलो ये तो इजीली हो गया। इस वाले क्वेश्चन की और बात कर लेते हैं हम लोग, इस वाले क्वेश्चन की और बात कर लेते हैं। देखना जरा क्या कहा। एक आदमी कपड़े पर 15%, शिक्षा पर 5% खर्च करता है और 240 रुपए की बचाता करता है या फिर बचाता है। तो आपसे पूछा है कि उसकी टोटल इनकम कितनी है। ये भी वर्बली हो जाएगा, ठीक है भाई। तनाव लेना नहीं है उन चीजों का कि आसान आसान क्यों चल रहा है। जिस बच्चे को ऐसा विचार आ रहा है, रात को हरियाणा सीरीज करवाई है, गारंटीड आपसे लास्ट के दो सवाल नहीं होंगे और आपने देखे भी नहीं होंगे वो वाले। तो जैसे सवाल पूछे गए हैं एज इट इज हम लोग उनको फॉलो कर लेते हैं। रिप्लाई आया 300, 300, 400। देखना, बात को ध्यान से समझना भाई। यहां पर क्या था कि 15% तो इसने क्लोथ पर खर्च किया, 5% एजुकेशन पर, तो कुल मिलाकर के 20% इसने खर्च कर दिया है। 20% अगर ये खर्च कर चुका है तो इसके पास कितना बचा? 80%। और 80% रिप्रेजेंट किसको कर रहा था? 240 रुपीज को। किससे मल्टीप्लाई करें? 3 से। तो 100% अगर आपको निकालना है तो इसको भी 3 से कर दोगे तो रिजल्ट कितना आ जाएगा? 300। इतना कुछ करना था नहीं वैसे, ये वर्बली हो जाता। क्यों? क्योंकि साफ साफ दिख रहा है। 20% यहां पर हो चुका है, 80 बचा, 80% 240 को 1% की वैल्यू साफ साफ दिख रही है कि 3 रुपए होगी। 100% कितना हो जाएगा आपका? 300 रुपीज। तो ये तो वर्बली होने वाला सा सवाल था।
ये भी प्रीवियस ईयर का ही सवाल है आपका, पिछले से पिछले पेपर का पार्ट है भाई। एक ही पेपर में इतने नन्हे मुन्ने सवाल इन्होंने पूछे। देखना, यदि एक आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि की जाती है और चौड़ाई में 20% की कमी की जाती है तो आयत का क्षेत्रफल क्या होगा? पेन वगैरह नहीं चलाओगे, सीधे सीधे इसका रिप्लाई भी कर दो। ऑप्शन सी आ गया होगा। देखो अभी अभी स्टेटमेंट डाला था कि एक्स परसेंट का इंक्रीज एक्स परसेंट का डिक्रीज, तो फाइनली क्या लिखते हो, एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड परसेंट का क्या होता है, डिक्रीज। तो यहां पर भी डायरेक्ट आप इसी बात को सोचते कि ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड परसेंट का क्या आता है, डिक्रीज। तो ये चार परसेंट का डिक्रीज। सवाल इतना आसान था कि आप इसको माइंड में डील कर सकते थे, संभव था ऐसा। आगे आ जाओ भाई। अब इन्हीं सवालों पर इसी नेचर के सवाल पूछे गए तो कुछ और सवालों की संभावना अगर देखें तो देखना, स्टार लगा लो सवाल की। एक दुकानदार एक स्कीम के तहत ग्राहक को पांच वस्तुएं खरीदने पर तीन मुफ्त देता है, साथ में बीस प्रतिशत अतिरिक्त छूट देता है, तो कुल छूट प्रतिशत, टोटल डिस्काउंट परसेंट आपसे पूछा गया है। आपके पास है पचास सेकंड का टाइम, अटेम्प्ट करके बता दो भाई। अच्छा सवाल है ये वाला। अभी तक एक रिप्लाई आया भाई, बाकी बच्चों के रिप्लाई भी नहीं आए अभी तक। मनीष का आ गया, दिव्या का रिप्लाई आ गया है, इसके अलावा ग्लेडिएटर का रिप्लाई आ गया है।
और सेशन को भाई इतने बच्चे देख रहे हो, लाइक वगैरह तो कर ही दो भाई, सारे के सारे बच्चे एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दो भाई। देखना बात को ध्यान से समझो। एक जो डिस्काउंट है वो अपना है ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट, जो सेकंड वाला है वो ट्वेंटी परसेंट, इसे हम लोग क्या लिखते हैं, पांच, वन बाई फाइव। ये मार्क प्राइस होती है, ये रिप्रेजेंट करता है डिस्काउंट को। ये किसकी बात चल रही है, ये ट्वेंटी परसेंट वाली बात चल रही है, ठीक। एक डिस्काउंट है, तीन वस्तुएं फ्री दी जाती हैं अगर आप पांच खरीदते हो। ये वाला पैटर्न भी हम लोग पढ़ चुके हैं, आसान है, कुछ खास है नहीं। कैसे लिखोगे, आप शोरूम में गए, एक आर्टिकल की प्राइस, एक आर्टिकल की प्राइस कहने का मतलब मार्क प्राइस आप एक रुपए मान लो। आपने पांच आर्टिकल बाई किए, पांच रुपए दुकान वाले को पे किए, उसने कहा कि तीन आर्टिकल फ्री देते हैं, तो उसने तीन आपको फ्री दे दिए। अब आपके हाथ में टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हैं, एट। सभी आर्टिकल की मार्क प्राइस कितनी है, आठ रुपए। आपने कितने रुपए पे किए, आपने तो सिर्फ पांच किए, इसका मतलब तीन आपको फ्री मिल गए। तो ये असल में बताता है मार्क प्राइस को और ये बताता है डिस्काउंट को। अगर ये लॉजिक क्लियर था तो एग्जाम में असल में देखा जाए तो ऐसे करते हैं ऐसे इन सवालों को, मार्क प्राइस से सेलिंग प्राइस का रेशियो निकाल के ही आप ऑल ओवर डिस्काउंट निकाल सकते हो। <coughs> पहला जो डिस्काउंट था आपका, पहला जो डिस्काउंट है आठ रुपए की मार्क प्राइस है, तीन के डिस्काउंट के साथ पांच में बेचा। पांच रुपए की मार्क प्राइस है, एक के डिस्काउंट के साथ चार में बेचा। ऊपर से नीचे मल्टीप्लाई करके कंक्लूजन निकालोगे, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा। फाइनली दो रुपए का सामान एक में बेचा, एक का डिस्काउंट, एक का डिस्काउंट दो पर, जो कि रिप्रेजेंट करता है फिफ्टी परसेंट को। ये पार्ट लिखना नहीं होता है, ये पार्ट लिखना नहीं होता है। सवाल में बस इतनी सी बात लिखते ही समझ आ गया कि दो रुपए का सामान एक रुपए में बेचा, जस्ट हाफ में चला गया, तो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट हो गया। ठीक है भाई, सॉरी भाई। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखो ऐसी दो संख्याएं की पहली संख्या के दुगुने और दूसरी संख्या के तीन गुने का योग 141 है, और पहली संख्या के तीन गुने और दूसरी संख्या के दो गुने का योग 174 है। दोनों संख्याओं के बीच का अंतर आपसे पूछा है, दोनों जो नंबर्स हैं उनके बीच का डिफरेंस क्या होगा। थोड़ा सा कैलकुलेटिव तो है, एक बार ट्राई करके देख लो भाई।
आई होप बात बन गई होगी। कुछ तो कैलकुलेशन थी भाई इस सवाल में, रिप्लाई एक भी बच्चे का नहीं आया अभी तक। दिव्या का रिप्लाई आ गया ऑप्शन सी, सुनील का आ गया ऑप्शन सी। देखना, दो संख्याएं, पहली संख्या के दुगनी और तीसरी के, देखो ऐसा कर दो, दो संख्याएं हैं, पहली संख्या का डबल, पहली संख्या को एक्स मान लोगे, पहली संख्या का डबल और दूसरी संख्या का तीन गुना 141 है। पहली संख्या का तीन गुना और दूसरी संख्या का दुगुना, इसका सम 174 है। दोनों नंबर के बीच का आपको अंतर निकालना है। अब डील करने का तरीका क्या हो सकता है, आप या तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दो कि दोनों को ऐड कर दें, पांच बार आपके पास x आ जाएगा, पांच बार आपके पास y आ जाएगा। इक्वल्स टू में आप लिखोगे तो यहां पर चार और एक पांच, सात चार ग्यारह, एक दो तीन, इसको इससे कैंसिल आउट करोगे छह बार और तीन बार, ये आ गया। अब या तो ऐसा कर लेते हैं कि करके नंबर को फाइंड करना स्टार्ट कर देते हैं। कैसे, आप ऐसा करो, ध्यान से देखना, लिखने की नीड नहीं है, आप डबल कर दो इसको, ये जैसे टू एक्स है इसको भी आप क्या बना लो टू एक्स, तो पूरी की पूरी लाइन को टू से मल्टीप्लाई किया, टू एक्स में से टू एक्स लेस हो गया, ऊपर वाले में से नीचे वाले को लेस कर रहे हैं, थ्री वाई में से टू वाई लेस हो गया तो हमारे पास वाई बचा, इसका जस्ट डबल कितना होगा 126, 141 में से 126 को आप लेस कर दोगे तो आपके पास जो वैल्यू निकल के आएगी वो कितनी आ जाएगी, चौदह और एक पंद्रह, फिफ्टीन निकल के आ गए। X की वैल्यू, सॉरी y की वैल्यू अगर आपके पास 15 है तो x की वैल्यू ऑटोमेटिक इसमें से आप इस वैल्यू को लेस कर दो, भाई ये वाली वैल्यू 15 है इसको इधर भेज दोगे तो x की वैल्यू ऑटोमेटिक आपके पास निकल के आ जाएगी। तो ये वैल्यू कितनी निकल के आ गई 49। इन दोनों वैल्यू के बीच का जो डिफरेंस है वो हमसे पूछा गया, लिख दो भाई डिफरेंस 34। क्या गड़बड़ की है भाई हमने, आंसर तो नहीं आ रहा है। <coughs> आ, देखो उधर से अपने पास 141 बन गया, तिरसठ गुणा दो एक सौ छब्बीस, फोर्टीन ये हो गया, एक फिफ्टीन ये बन गया। ठीक है भाई, यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। ओके, ये वाली गड़बड़ कर दी थी भाई, फोर्टी एट आएगा यहाँ पर, फोर्टी एट आएगा यहाँ पर, तो ये डिफरेंस कितने का आ जाएगा, थर्टी थ्री का। ठीक है, कोई कॉन्सेप्चुअल बात नहीं थी, बस नॉर्मल सा पैटर्न था, कैलकुलेशन कैलकुलेशन और उसके बाद कैलकुलेशन। ठीक है, अच्छा सुनील का क्या कहना है, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दे तो भी आंसर आ जाएगा। देखना भाई, ऐसा कर लेते हैं, सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट को, इस बात के ऊपर मेरा ध्यान नहीं गया था, इसमें से इसको लेस करोगे तो ये x आ जाएगा और माइनस का y आ जाएगा। ठीक है भाई, एक सौ चौहत्तर में से एक सौ इकतालीस लेस करोगे तैतीस। बात को ध्यान से समझना भी, एक बच्चे ने, सुनील ने मतलब बहुत अच्छा दिमाग लगाया इस सवाल के अंदर कि ऐसा भी तो हो रहा है, दोनों इक्वेशन लिखोगे, किसी भी एक इक्वेशन में से दूसरी को लेस कर दो, जैसे यहाँ बड़ी वैल्यू उसमें से छोटी को लेस कर देंगे, थ्री एक्स में से टू एक्स लेस करोगे एक्स आ जाएगा, टू वाई में से थ्री वाई लेस करोगे माइनस वाई, तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू ऑटोमेटिक आपकी थर्टी थ्री दिख जाएगी। ठीक है भाई, तो कैलकुलेशन बिल्कुल भी नहीं रहेगी, फिर तो ये सवाल वर्बली वाली फॉर्म में चला जाएगा। आ जाओ अगले सवाल की तरफ। देखो इस सवाल के भी स्टार लगा लेना, स्टार की वजह क्वेश्चन रीड करके मैं आपको बता देता हूं। एक छात्र को एक संख्या को तीन बटे दो से गुणा करने के लिए कहा गया, लेकिन उसने उस संख्या को थ्री बाई टू से विभाजित कर दिया, इसलिए उसका परिणाम सही उत्तर से दस कम था। आपसे पूछा है संख्या क्या है। अब तक के सवालों में सिर्फ ये पूछता था कि एरर परसेंटेज कि कितने प्रतिशत की गड़बड़ हुई है वो बताओ, यहां पर थोड़ा सा डिफरेंट पूछ लिया। अच्छा, पिछले वाले का चार पांच बच्चों ने ही वैसे किया था इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करके, रिजल्ट आ गया भाई ट्वेल्व। ये प्रीवियस ईयर का ही सवाल है आपका, केरला पब्लिक सर्विस कमीशन का। पिछले दो सवाल थे उनकी तो हमने प्रैक्टिस की है।
चलो भाई करें फिर डिस्कस। रिप्लाई तो आए हैं लेकिन रिप्लाई काफी कम आए हैं, देखना जरा। एक स्टूडेंट को एक संख्या को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करने के लिए कहा, वो नंबर हम लोग x मान लेते हैं, तो x को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना था तो करेक्ट आंसर आ जाता, बट उसने क्या किया, थ्री बाई टू से डिवाइड कर दिया, इसका मतलब तीन नीचे अपोन में दो, टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई, ये क्या आया, रॉन्ग आंसर आ गया। अब क्या कह रहा है कि इसका जो आंसर है जो करेक्ट आना चाहिए था उसके कंपैरिजन में दस कम था। या तो आप यहां पर माइनस का साइन डालो और इक्वल्स टू में टेन लिख दो और वहां से सोल्व कर दो, या फिर आप इन दोनों वैल्यू का रेशियो ले लो, ये पार्ट इससे कट गया, नाइन रेशियो फोर आ गया। कितना कम है भाई, पांच कम है। पांच किसको बता रहा है, दस को बता रहा है। क्या किया, जस्ट डबल, तो इसका मतलब यहां पर आपके पास आंसर कितना आना चाहिए था, जस्ट डबल एटीन, और वो क्या था, वो x का थ्री बाई टू आना चाहिए था। जब सोल्व करोगे तो कितना आ रहा है यहां पर, बारह। ये लो, ये आपका बन गया रिजल्ट। ठीक है भाई, <coughs> ऐसे केसेज में हमने क्या सीख रखा है, हमने ये सीख रखा है कि इधर अनवांटेड दिमाग मत लगाओ। Three by two, two by three, three by two ratio में टू बाई थ्री, तो ये रिजल्ट आएगा नाइन फोर। कितने का अंतर, पांच का। पांच किसको बता रहा है, दस को। एक किसको बताएगा, दो को। यहां रिजल्ट नौ अट्ठारह को। ये कब आता, ओरिजिनल नंबर को जब आप थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करते हैं, दिख रहा है छह से कट गया, दो से गुणा कर दो, बारह रिजल्ट आ गया। तो ये अपनी होती है एग्जाम अप्रोच, इसको प्रीफर करना है, बाकी वो अंडरस्टैंडिंग के लिए ठीक मेथड है आपका। आगे बढ़ते हैं भाई, देखना। एक परीक्षा में चौंतीस प्रतिशत प्रतियोगी प्रतियोगी गणित में, बयालीस प्रतिशत इंग्लिश में असफल होते हैं। इसको माइंड में करने का प्रयास करना भाई सवाल को। यदि बीस प्रतिशत प्रतियोगी दोनों विषयों में असफल हुए हो तो कितने प्रतिशत प्रतियोगी दोनों विषयों में सफल होते हैं? चलो करो अटेम्प्ट इस सवाल को, माइंड में करने का प्रयास करना। सॉरी भाई, उम्मीद करता हूं वर्बली आपने अटेम्प्ट किया होगा। दिव्या का रिप्लाई आ गया सबसे पहले, यस का आ गया है, सुनील का आ गया है। देखो वैसे करना तो कुछ खास था नहीं। सबसे पहले टोटल आप फेल बच्चे निकालोगे तो ये 34 42 कुल मिलाकर के यहां से इन दोनों का एडिशन करोगे तो 76, लेकिन 20 दोनों में ही कॉमन आ गया तो 20 को लेस कर दो तो 56% स्टूडेंट जो है वो आपको सीधे दिख रहे हैं फेल। 56 फेल है आपके पास, तो इसका मतलब 44 आपके पास पास होंगे। वेन डायग्राम से अगर करना चाहते हो तो बात को ध्यान से समझना। पास या फेल, या तो दोनों सब्जेक्ट में पास, इसमें पास फेल, इसमें फेल, इसमें पास, दोनों में फेल। चार टाइप का डेटा होता है जनरली, कुछ जगह चार नहीं बनता, तीन ही बनता, उसमें एग्जामिनर कहता है कि कोई भी बच्चा दोनों में फेल नहीं हुआ, इस टाइप का सब। तो डील करने का तरीका क्या होगा, किन्हीं तीन चीजों को। तो हमारे पास फेल का ज्यादा डेटा दे रखा है तो हम लोग इसको यूज करके वेन डायग्राम बना लेते हैं। तो हमारे पास एक सब्जेक्ट है कौन सा भाई, MATHS, और एक सब्जेक्ट है हमारे पास इंग्लिश, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये बच्चे तो वो है जो फेल हुए, पास होने वाले बच्चे हम लोग क्या करते हैं साइड में ले लेते हैं। टोटल मिलाकर के एट, टोटल मिलाकर के अगर हम लोग देखें तो 20% बच्चे दोनों में फेल हुए। यहां पर अगर बात करेंगे 34% तो ये कितने हो गए 14%। ये 42% इंग्लिश वाले हैं, 20 आ गया है तो यहां पर आपके पास 22%। तो ऑल ओवर देखोगे तो ये सम 56 बनेगा, क्लासरूम में 100% है तो ये 44। बाकी काम की बात सुनो भाई, काम की बात ये है कि इस सवाल को वर्बली करना था आपको, क्लियर है। इस सवाल को माइंड में करना था, शुरुआत में आपको करके बताया भी गया है उस हिसाब से। ये मैंने बस समझाने के लिए आपको बताया, एग्जाम हॉल में इतना टाइम कंज्यूम करना ही नहीं होता ऐसे सवालों पर। चलो आगे बढ़े। एक दुकानदार विक्रय मूल्य पर, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ रखा उनके लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी जिन्होंने एक बार पढ़ रखा उनके लिए क्या सवाल इजी है। एक दुकानदार विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस पर 20% का लॉस कमाता है, क्रय मूल्य पर हानि ज्ञात करें। एक बार अटेम्प्ट करके देख लो भाई, चर्चा करते हैं इस सवाल पर भी। 25 रिजल्ट आ रहा है, ऑप्शन बी भी आ रहा है, मनीष का डिफरेंट है, यस का डिफरेंट है, दिव्या का 25, सुनील 25।
दीप भगत का भी 25 है तो आसान वैसे। कल्याणी का ऑप्शन ए। आज कई सारे नए बच्चे दिख रहे हैं भाई जो रिप्लाई कर रहे हैं। सेशन को लाइक जरूर कर देना भाई सभी। चलो डिस्कस कर लेते हैं। देखो असल में इसने क्या कहा कि 20% का लॉस हुआ, ज्यादा ना सोचते हो हम लोग 20% को लिख देते हैं वन बाई फाइव, तो 20% तो इसी को बता देता है, इसका मतलब ये वाली बात तो ठीक है, एक का लॉस हो गया, लेकिन किस पर, सेलिंग प्राइस पर। तो दुकानदार ने <clears throat> सारा का सारा हिसाब लगाया, उसे एक रुपए का लॉस हुआ होगा और उसने क्या कर दिया, गलती से नीचे सेलिंग प्राइस डाल दी। तो जब इसने इसको कन्वर्ट किया होगा तो वन बाई फाइव इंटू में हंड्रेड करने से ये आपके पास रिजल्ट ट्वेंटी परसेंट दे देता है। इसी बात को सुधार लो। एक्चुअल में यहाँ पर कॉस्ट प्राइस होती है, लॉस हुआ है तो माइनस करोगे और selling price, selling price change नहीं है, पांच है पांच ही मेंटेन है, लॉस एक तो इसका मतलब सामान खरीदा कितने में, छह रुपए में खरीदा, तभी तो एक रुपए का लॉस हुआ होगा। लॉस परसेंट पूछा गया है, एक रुपए का लॉस छह पर, किसको बताता है भाई, sixteen two by three percent को, पढ़ चुके हैं। तो इस बार तो कई बच्चों ने इस सवाल को गलत कर दिया है, कई ने क्या भयंकर ही तरीके से गलत कर दिया भाई, जो लगातार करेक्ट दे रहे थे। मैंने तो इसे इजी सवाल समझ के डाला था। बात को ध्यान से समझना, बात को ध्यान से समझना, ट्वेंटी परसेंट की वजह से इसका आंसर निकल के आता है। एक बार फिर समझ लो, twenty percent one by five, उसका इसका मतलब ये हुआ दुकानदार को एक रुपए का लॉस हुआ है और सेलिंग प्राइस पांच है, ठीक है भाई। तो यहां से दुकानदार ने क्या किया होगा, सामान पूरा का पूरा जो दुकानदार के पास या शॉपकीपर के पास था उसने पांच रुपए में बेच दिया, एक रुपए का उसे लॉस हुआ है, इसका मतलब सामान छह में खरीदा। लेकिन जब वो लॉस को कैलकुलेट कर रहा था तो उसने गलती से वन अपॉन में फाइव कर दिया, एसपी डाल दी नीचे, होना क्या चाहिए था सीपी। वन अपॉन फाइव, इस वजह से उसका आंसर ट्वेंटी परसेंट आ गया। अब आपने इस बात को करेक्ट करके लिख दिया तो असल में वन बाई सिक्स लिखना था, result sixteen two by three percent. ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सवाल को क्या करोगे, माइंड में सोल्व करोगे। इस क्वेश्चन को सोल्व करना आपको माइंड में, कर दो भाई। अच्छा, सुनील ने भी गलत कर दिया था क्या इस सवाल का? सुनील तो कहाँ गलत करता है इतने सवाल। <coughs> आई होप बात बन गई होगी। देखो एक छोटी सी बात हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जैसे आप थ्री वन बाई टू लिखते हो, असल में देखा जाए ये आप चाहो तो three plus one by two लिख सकते हो। तो ऐसे ही ये 99, 99, 99 कितनी बार है, 6 बार, 1 2 3 4 5 6। तो आप इसे लिख सकते हैं 99 इंटू में 6 plus one by seven, two by seven, three by seven, six by seven, नीचे सेवन तो one by seven plus two by seven plus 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 six by seven. ठीक, इसको जब आप सोल्व करोगे, इस पूरे के पूरे पैटर्न को जब आप सोल्व करोगे तो ये नेचुरल नंबर है, तो इसे आप लिखोगे six into seven divide by two upon में सेवन। क्या अप्लाई किया मैंने, नीचे तो सेवन एज इट इज आपका मेंटेन है, ये मैंने लिख दिया n into n plus one divide by two, सात से सात कट गया, ये वाली वैल्यू तीन आ गई। अब या तो आप इसको सीधे लिख दो कि अगर मेरे पास ये सौ होता, छह से गुणा करते तो छह सौ आता, लेकिन एक कम है तो ये कितना बनेगा फाइव नाइन्टी फोर और प्लस में थ्री कर दो तो फाइव नाइन्टी सेवन। ठीक है भाई, उम्मीद करता हूं वर्बली आपने इसका आंसर कर दिया होगा। आगे बढ़े, देखो पांच घंटे प्रतिदिन काम करके ए किसी काम को आठ दिन में और छह घंटे प्रतिदिन काम करके बी उसी काम को दस दिन में पूरा कर सकता है। आठ घंटे प्रतिदिन काम करके वे दोनों मिलकर उसे कितने समय में पूरा करेंगे, ये बात आपसे पूछी गई है। बता दो भाई सोल्व करके इसका रिजल्ट क्या होगा। देखो नॉर्मल सा पैटर्न था, एक इफिशियंसी ए लेते हैं, हर रोज पांच घंटे काम करता आठ दिन में, इफिशियंसी को टाइम से मल्टीप्लाई किया, टोटल वर्क आ गया।
बी की इफिशियंसी बी ले लेते हैं, छह घंटे हर रोज काम करता है और दस दिन में, तो टोटल टाइम ये आ गया। यहां से जब आप सोल्व करोगे ए अपॉन में बी, तो ये आ गया सिक्सटी अपॉन में फोर्टी, तो रेशियो ले लोगे तो थ्री अपॉन में टू। ए की इफिशियंसी तीन है, बी की इफिशियंसी दो है। अब कह रहा है कि दोनों मिलकर हर रोज आठ घंटे काम कर रहे हैं, दोनों की इफिशियंसी कितनी आ गई, आठ, तीन और दो पांच आ गई। हर रोज आठ घंटे काम करते हैं तो हर आठ घंटों में टोटल वर्क कितना हुआ, आठ गुना पांच चालीस। तो ये चालीस वर्क कर लेते हैं हर रोज, ठीक है। वर्क है कितना, तो यहां से देखो किसी एक को उठा लो, एट इंटू फाइव इंटू में थ्री, तो आपके पास टोटल वर्क है थ्री इंटू में फोर्टी। तो कितने दिन में हो जाएगा, तीन दिन में। उतना नकली सा सवाल है, उम्मीद करता हूं समझ आ गया होगा। चलो भाई <coughs> सॉरी भाई, आज तो गला तबीयत सब कुछ ज्यादा ही हो गई। देखना, अगर आप MATHS की तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा MATHS का स्मार्ट कोर्स आता है जो इन सभी एग्जाम्स को कवर करता है। अराउंड 300 सेशंस होंगे, सारे आपको देखने नहीं, सारे नहीं देखने, डिपेंड करता आपकी एग्जाम कौन सी है, क्योंकि इसमें सारी एग्जाम्स में जो जो चैप्टर पूछे जाते हैं उन सबको कवर किया गया है। कोर्स अगर ज्वाइन कर रखा है या अभी अभी ज्वाइन किया है या ज्वाइन करने का प्लान है तो मेरा सजेशन है जो आपको पीडीएफ दी जाती है भाई उनके प्रिंट आउट निकलवा लेना। हर चैप्टर के अंदर आप जा करके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि क्लास वन टू थ्री मतलब चैप्टर चैप्टर के फोल्डर बने हुए हैं। परसेंटेज का एक फोल्डर है, उसमें जैसे क्लास वन टू थ्री फोर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन इस टाइप से है। फिर उसमें एक या दो पीडीएफ आपको दी रहती है, तो उन पीडीएफ के प्रिंट आउट निकलवाने हैं। क्वेश्चंस को लिखोगे नहीं, ठीक है, वैसी मेहनत नहीं करनी है, थोड़ी सी स्मार्ट मेहनत करते हैं। हाँ, कॉन्सेप्ट है वो आपको नोटबुक में लिखने ही है, सॉल्यूशन नोटबुक में आपको लिखने ही है, क्योंकि क्वेश्चंस लिखोगे तो इस कोर्स में अगर कोई बच्चा मान लो कॉलेज के साथ कर रहा है कि सर मैं तो पूरा ही पढ़ूंगा, दस हजार के आसपास सवाल इतने बोर्ड पर करवाए जाते हैं, तो फिर कैसे कर पाओगे इतने सारे, संभव नहीं होगा, तो टॉर्चरस होगा। तो बेटर ये रहेगा अपने सिलेबस को मार्क करो, प्रिंट आउट निकलवाओ और उसके बेसिस पर डील करो। ज्वाइन करने का तरीका दो तरीके हैं, study I Q dot com पर विजिट कर सकते हो या फिर प्ले स्टोर पर जाकर के study I Q ऐप को इंस्टॉल करो, ऐप ओपन करके सर्च करो वासु, आपके सामने ये कोर्स आ जाएगा। अगर आप केरला स्टेट में तैयारी कर रहे हैं पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो हमारे स्मार्ट, हमारा स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। ज्वाइन करने के वही दो तरीके, आप विजिट कर सकते हैं study I Q dot com या फिर प्ले स्टोर पर जाकर के study I Q ऐप को इंस्टॉल कर दो। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है भाई इसे जरूर ज्वाइन कर लेना। इतने स्टेट हमने कवर कर लिए हैं। यहाँ पर नाइट के अंदर अपना रन में कर रहा है केरल, सॉरी नाइट में अपना रन कर रहा है हरियाणा। कल वाला जो सेट हमने डिस्कस किया था उसको देखना भाई, उसमें बेहतरीन सवाल थे। जैसे जैसे उसके एंड में पहुंचोगे सवालों का लेवल काफी ज्यादा बूस्ट हो जाएगा।
किसी भी टाइप का कोई यूट्यूब सीरीज के रिगार्डिंग या मेरा जो MATHS वाला कोर्स है उसके रिगार्डिंग आपका इश्यू है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, या फिर ऐप और वेबसाइट दोनों पर ही हेल्पलाइन रहती है, वहां पर आप कॉल या चैट कर सकते हैं। चलिए भाई, मन लगा के मेहनत करें, आपका दिन रात सब मंगलमय हो। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।